कि आप सब्सक्राइब का हादिक स्वागत इस चैनल मेल्टी नियूज में MSC MLT इन माइक्रिवलजी में एड्मिशन है तूब विग्यापन जारी किया गया है और वो भी ऑन दे स्पॉर्ट एड्मिशन होगा इसी जिसका फर्स्ट ओपन काउंसलिंग 12.09.2023 को है और सेकेंड अगर्ज को सीट से बढ़ जाती है तो 15.09 को किया जाएगा PG प्रोग्राम के अंतरगत विभिन कोर्सिस में एड्मिशन हो रहा है जिसमें M.Tech Robotics है M.Tech Robotics, MBA Finance, MBA Business Analytics, M.Walk Management Banking and Finance, M.Walk Management HRM PG Diploma and Criminals, Forensic Sciences, M.S.C. Geo Informatics, M.Walk Public Health और M.Walk Agriculture हम बात करते हैं M.S.C. MLT की साथ नंबर पर दिख रहा होगा आपको M.S.C. MLT जिसमें मैकेवालोजी के लिए अड्मिशन स्टार्ट किया जा रहा है 2013-24 सेशन के लिए ये अड्मिशन है स्री विश्कर्मा स्किल इन्विश्टी जो की इंडिया की पहली गौवर्मेंट स्किल इन्विश्टी है सरकारी इन्विश्टीम एड्मिशन और ये इस्थित है दिल्ली NCR रिजन में हर्याना में हर्याना के पलवल में जो की फरिदाबाद से बहुत ही पास में नजदीक में है और बहुत बड़ा कैमपस है उसके द्वारा एड्मिशन की प्रोसेस स्टार्ट की गई है आपको लाना क्या क्या है यह इंपोर्टेंट है यह दिखने से चलूर है तो में अड्मिशन लेने के लिए है बेशिक वालीफकेसन विए की पेशीए मेल टी पीए सी एम्ल्टी हो गए आपका वी वोग ए मल्टी और यह दो भी मल्स्ट भी किया हुए तो भी एलेजबल आपको लाना क्या है? ओरिजिनल डॉक्मेंट्स जिसमें टेंथ, ट्वैल्थ और बीस से एम्ल्टी का डिजीरी है सर्टिफीकेट। फी मेडिकल सर्टिफीकेट आधार कार्ड इंगम सर्टिफीकेट। यह सबी डॉक्मेंट्स लिएकषण क्या आना है? सेर्फ अटेश्टर फोटोकॉपी सुनी चाहिए साथ ही साथ ही जो है आपको एक वेज़ से पहले पहुचना अनिवार है और इंट्विज लिया जाएगा इसमें जो फीस स्ट्रक्चर है वो पर सेमेस्टर बाईस हजार छे सो साथ है जो कि बहुत ही कम फीस है और इंवर्शिटिस में यहीं फीस चालिस चालिस हैजार करीब होगी आप अड्मिशन लेना चाहते हैं तो बारत तारिको आप स्रीविश कर्मा इसकी इंवर्शिटी जो कि दुधौला पलवल में इस्तित है वहां पर पहुचे साड़े नौ बजे से एक बजे तक के पीछ में उम्मिद करते हैं कि जिनको अन्मिशन लेना है वह ज़रूर प्रयास करेंगे अगर आपको कोई कंफूजन है कुछ समय में नहीं आ रहा है कमेंट किजिए आपको तुरंत हम रिप्लाइग करेंगे और को कोई समस्या हो रही हो नहीं समझ में आ रहा हो तो भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट किजिए का मैं रिप्लाइग करूंगा बहुत बहुत धन्यवाद